हेलो फ्रेंड, वेलकम टू कम्पिटर लर्निंग चैनल ऑन योट्यूब ओटोकेट टुटोरियल्स के इस पार्ट में आज आप सिखेंगे कि कंस्ट्रेक्शन लाइन का यूज किस तरह से क्या जाता है आई स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप ओटोकेट प्रोग्राम को ओपन करके रखेंगे उसके बाद आपकी ड्राइट टूल्स को भी आप एक्टिवेट करके रखेंगे उसके अंदर जो हमारा सेकर्ड ओप्शन है वो है कंस्ट्रिक्शन लाइन construction line पर हम click करेंगे construction line पर हम जैसे ही click करेंगे वो line हमारी select हो जाएगी उसके बाद हम जहाँ पर भी click करेंगे हमारी एक देखेंगे आप line create हो गई है अगर आप कहीं और भी इस line को create करना चाहें तो वाँ click कर सकते right button click करकर आप चाहें तो इसे fix कर सकते हैं dear friend construction line एक ऐसी line होती जो एक infinite line कहलाती है यानि एक ऐसी line जो अनन तक होती है आपको यह continue दिखाए देती है especially autocad में इस tools का use जब हम करते हैं तो जब हम civil का कोई work करते हैं तो road बनाने के लिए हम इसका use कर सकते हैं और अलग-अलग field में आप इसका use अलग-अलग कर सकते हैं तो dear friend इसको भी आप use करके देखें Thank you for watching computer learning channel on YouTube